नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल पर। करीब दो महीने बाद हमें यह चैनल वापस मिल गया है। हमारा ये चैनल हैक हो गया था और दो महीने बाद हमें वापस मिला है और दो महीने से हमने हमारे दूसरे channel steno and type tutor पर डिक्टेशन डाली थी और उसमें अभी भी आगे डालते रहेंगे, तो आप उस चैनल से भी जुड़ जाए। उस चैनल में भी लोगों में यही पुखराज जी दैया सर की फ़ोटो है, उसमें भी महत्वपूर्ण डिक्टेशन डाली गई है, तो आप वो डिक्टेशन भी ले लेना और चैनल का सदस्य बन जाना। मैं उस नए चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, तो आप उसको भी ज्वाइन कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का डिक्टेशन। Yes, three two one start. राज्य में महिलाओं एवं बच्चों का समग्र विकास सुनिश्चित करने के उद्देश्य से वर्ष उन्नीस से निरंतर महिला एवं बाल विकास विभाग कार्यरत है। विराम। राज्य में महिलाओं की स्थिति को बेहतर बनाने, उन्हें विकास की मुख्य धारा में समान रूप से जोड़ने, शासन में महिलाओं के मुद्दों को प्रमुखता से उठाने तथा उनके क्रियान्वयन एवं प्रबोधन के उद्देश्य से महिला अधिकारिता निदेशालय का अलग से गठन दिनांक 18 जून 2007 को किया गया था। विराम। इसी प्रकार राज्य में बच्चों के समग्र विकास हेतु निदेशालय समेकित बाल विकास सेवाएँ अलग से संचालित हैं। विराम पैरा। स्वच्छ भारत अभियान एक राष्ट्र स्तरीय अभियान है। विराम। गांधी जी की 145वीं जयंती के अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इस अभियान के आरंभ की घोषणा की। विराम। यह अभियान प्रधानमंत्री जी की महत्वाकांक्षी परियोजनाओं में से एक है। विराम।
2 अक्टूबर 2014 को उन्होंने राजपथ पर जनसमूह को संबोधित करते हुए सभी राष्ट्रवासियों से स्वच्छ भारत अभियान में भाग लेने और इसे सफल बनाने की अपील की। विराम। साफ सफाई के संदर्भ में देखा जाए तो यह अभियान अब तक का सबसे बड़ा स्वच्छता अभियान है। विराम पैरा। मानव का जिज्ञासु मन शुरू से ही अंतरिक्ष को जानने और समझने की कोशिश करता रहा है। विराम। आज मानव अंतरिक्ष के रहस्यों का भेद पाने के लिए अपनी बुद्धि और ज्ञान का प्रयोग कर न सिर्फ चंद्रमा तक पहुँचा है, बल्कि उसने ब्रह्मांड के अन्य विस्मयपूर्ण ग्रह मंगल की कक्षा में अपने उपग्रहों को स्थापित करने में भी सफलता अर्जित की है। विराम। हम भारतवासियों के लिए गर्व की बात यह है कि मंगल ग्रह के क्षेत्र में पहुँचने वाले विश्व के चार देशों में एक हमारा देश भारत भी है। विराम पैरा। किसी भी देश के विकास में हमेशा से शिक्षा का विशेष महत्व रहा है। विराम। इसी कारण प्रत्येक राष्ट्र द्वारा शिक्षा व्यवस्था में निरंतर सुधार लाने की कोशिश करना अत्यंत स्वाभाविक है। विराम। अतीत में संसार को प्रेम और शांति का संदेश देने और ज्ञान तथा विज्ञान का पाठ पढ़ाने वाला विश्व गुरु के नाम से विख्यात हमारा देश भारत आज भी शिक्षा के महत्व से भली भांति परिचित है और यही कारण है कि आज हमारा देश साहित्य, संगीत, कला, विज्ञान, अध्यात्म इत्यादि सभी क्षेत्रों में अपने जैसे विकासशील देशों को ही नहीं बल्कि दुनिया के सभी विकसित देशों को भी चुनौती दे रहा है। विराम। आज विश्व के सभी राष्ट्रों द्वारा भारतीय युवाओं की प्रतिभा का मुक्त कंठ से गुणगान किया जाना इसका प्रमाण है। विराम।
बावजूद इसके संपूर्ण राष्ट्र की शिक्षा को आधार मानकर विश्लेषण किया जाए तो अभी भी भारत शिक्षा के क्षेत्र में विकसित राष्ट्रों की तुलना में काफ़ी पीछे है। विराम पैरा। न्यायिक समीक्षा के सिद्धांत की उत्पत्ति एवं विकास अमेरिका में हुआ। विराम। इसका प्रतिपादन पहली बार मारबरी बनाम मैडिसन के जटिल मुद्दों में हुआ, जो कि अमेरिकी सर्वोच्च न्यायालय के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश थे। विराम। भारत में दूसरी ओर संविधान स्वयं न्यायपालिका को न्यायिक समीक्षा की शक्ति देता है। विराम। साथ ही सर्वोच्च न्यायालय ने घोषित कर रखा है कि न्यायिक समीक्षा की न्यायपालिका की शक्ति है। संपूर्ण विराम।